मुझे लगता है कि उस पर शारीरिक अत्याचार हो रहा है। गेब की मुस्कान गायब हो गई। क्या तुम पक्की हो? लारिसा यहाँ होप काउंटी हॉस्पिटल में सिर्फ़ छह महीने से नर्स थी, लेकिन उसने सोचा था कि अब तक उसने अपनी योग्यता साबित कर दी होगी। उसने नाराज़गी से देखा। मुझ पर विश्वास करो, मुझे पूरा यकीन है। गेब ने गंभीरता से सिर हिलाया। ठीक है, मुझे इस इनपेशेंट एडमिशन को पूरा करने दो और मैं तुरंत वहाँ आऊँगा। धन्यवाद, वह जल्दी से एनी के बिस्तर के पास वापस आ गई और अपने हाथों से डिस्पोजेबल आइस पैक को दबाकर उसके अंदर की केमिकल रिएक्शन को सक्रिय किया। यह लो, इसे अपनी कलाई के चारों ओर रखो, ठीक है, उसने निर्देश दिया। डॉक्टर एलन थोड़ी देर में यहाँ होंगे। एनी ने दर्द से कराहते हुए पैक को अपनी कलाई पर रखा लेकिन कुछ नहीं कहा। लारिसा सही शब्द ढूँढने के लिए संघर्ष कर रही थी, जो इस महिला के इनकार की दीवार को तोड़ सके। एनी, तुम्हें किसी के द्वारा चोट पहुँचाने का सामना नहीं करना चाहिए। हमारे पास ऐसे कार्यक्रम हैं जो तुम्हें सुरक्षित रखने में मदद कर सकते हैं। कोई मुझे चोट नहीं पहुँचा रहा है, एनी ने तेज़ी से इनकार किया। मैंने तुमसे कहा था कि मैं पोर्च से गिर गई थी, उसकी आवाज़ में नाराज़गी थी, और लारिसा को सहज ही महसूस हुआ कि उसे पीछे हटने की ज़रूरत है, नहीं तो महिला भाग सकती है। ठीक है, माफ़ करना। मुझे बस यह बुरा लगता है कि कोई तुम्हें चोट पहुंचाए, उसने एक आश्वस्त करने वाली मुस्कान के साथ कहा। तुम बहुत अच्छी महिला हो और निश्चित रूप से तुम्हारे साथ ऐसा ही व्यवहार किया जाना चाहिए। ओह, देखो, डॉक्टर एलन अब आ रहे हैं। आप कैसी हैं, श्रीमती हिंकल? उन्होंने पूछा। मुझे समझ में आया कि आपकी कलाई टूट गई हो सकती है। मैं पोर्च से गिर गई थी, एनी ने फिर से अपने तोते की तरह वही कहानी दोहराई। हम, गेब ने धीरे से कहा, जैसे ही उन्होंने उसकी कलाई से आइस पैक हटाया। चोट की गंभीरता देखकर उनके चेहरे पर गंभीरता छा गई। उन्होंने त्वचा को धीरे से छुआ, उनका चेहरा चिंतित था। हमें इस कलाई के कई एक्सरे लेने की ज़रूरत पड़ेगी, उन्होंने कहा। लारिसा ने तुरंत कंप्यूटर में लॉग इन किया। एपी और लेटरल व्यूज़, उसने ऑर्डर दर्ज करते हुए पूछा।